Let's play.
निगाहें रखिएगा इस नंबर नाइन पर जो नंबर वन है, और इस खिलाड़ी पर फजल सुल्तान अत्राचली सात बार भारी पड़े हैं। इन्हीं दोनों का प्रदर्शन मैच का नतीजा तय करेगा, पूरी उम्मीदें हैं।
फजल अत्राचली लेफ्ट कॉर्नर पर, संदीप नरवाल राइट कॉर्नर पर। और ये देखिए किसको बाहर किया, सुरेंद्र सिंह को, जो सबसे निरंतरता के साथ perform करते आए हैं अब तक मुंबई के लिए।
Raider safe, one point, Patna Pirates, jersey number five out.
दोनों के दोनों मेन डिफेंडर हैं। प्रदीप सुपर टैकल में इस सीजन में थोड़ा कम बेहतर खेले हैं।
बिल्कुल, अगर आप उनके करियर से देखें, और इस बार सुपर टैकल संदीप नरवाल के मजबूत हाथों से निकल के बच जाना आसान नहीं होता।
सेम सिचुएशन थी गुजरात के साथ जब डुओ डाई रेड है, उसकी बात बाद में होगी। अर्जुन देशवाल पिछले मैच में सुपर टेन लगाया था, यहां बोनस भी नहीं मिलेगा।
अर्जुन देसवाल गए, बिल्कुल गए, mid line को cross कर गए।
Raider safe, one point, U Mumba.
अब विकास जागलान को पॉइंट नहीं मिला तो ये भी वहीं बेंच पे पहुंच जाएंगे प्रदीप के पास। पॉइंट मिला, यंग चेंगको ने गलती की।
Raider safe, one point, Patna Pirates, jersey number fifteen out.
आ गई डुओ डाई, एम एस को भेजा जा रहा है डुओ डाई रेड में। एम एस अतुल पिछली बार जयदीप का शिकार बने थे, जो हादी का शिकार बने थे, जो कि राइट कॉर्नर खेल रहे हैं।
अभिषेक सिंह की ज... ओ, ये देखिए कितना बढ़िया back thrust M S Atul का।
Raider safe, one point, U Mumba, jersey number two out.
यहां डिफेंस ने गलती की।
एम एस अतुल पिछली बार विकास जागलान ने इनको पॉइंट तोहफे में दिया था, बोनस इस बार भी ऑफ है। पटना के डिफेंस को धैर्य दिखाना होगा।
You Mumba का जहां तक सवाल है, डू और डाई में कुल मिलाकर सत्ताईस रेड पॉइंट थे इससे पहले, और ये देखिए
One point, U Mumba, jersey number five out.
Do और डाई यानी कि बिना पॉइंट के लौट नहीं सकते। तकरीबन पंद्रह सेकंड बाकी हैं प्रदीप नरवाल के लिए इस सीजन में। अगर आप उनकी डू और डाई में रेट स्ट्राइक रेट देखें तो चौवन प्रतिशत के आसपास, और वही यहां पर तब्दील होता हुआ।
Raider out, one point, U Mumba.
दोनों मेन कॉर्नर बाहर हैं, नीरज कुमार को राइट कॉर्नर खेलना पड़ रहा है। तो ये दरकता हुआ डिफेंस है पटना पायरेट्स का। रेडिंग तो पहले ही दरकी थी, ये लीजिए एक और खिलाड़ी आउट, अर्जुन को भी कामयाबी।
One point, U Mumba, jersey number five out.
Neeraj आज अपना खाता भी नहीं खोल पाए। पिछले मुकाबले में आठ टैकल Point उनके नाम थे।
Half time, spot change.
क्या वो एक वन मैच वंडर बनकर रह जाएंगे या दूसरे हाफ में वापसी करेंगे? पहले हाफ में एक बड़ी लीड ले ली है you Mumba ने, कुल मिलाकर बाईस नौ से आगे हैं। अब देखना यह होगा कि प्रदीप नरवाल सेकंड हाफ में चलेंगे या बाकी प्लेयर्स उन्हें सपोर्ट कर सकेंगे।
कोच भी इनफैक्ट संजय अपनी टीम को ज्ञान दे सकता है, बुद्धिमत्ता नहीं दे सकता है। क्या उनके खिलाड़ी उनके ज्ञान को आत्मसात करके बेहतर खेल पाएंगे? सुपर टैकल सिचुएशन है और ये सुपर टैकल हो गया है। रविंदर सब्स्टिट्यूट पहली बार में ही कामयाब।
Raider out, super tackle, two points, Patna Pirates.
डिफेंस यहां पर खुद ब खुद हमले के लिए नहीं जाएगा, वक्त निकलेगा, प्रदीप पर प्रेशर बढ़ेगा। तकरीबन दस सेकंड का वक्त बाकी रह गया है और ये देखिए प्रदीप नरवाल एक बार फिर डू और डाई में बाहर।
One point U Mumba.
ये देखिए, ये है निर्णायक रेड आज के इस मुकाबले की। पहले संदीप को बाहर किया, संदीप वैसे भी एंड लाइन से बाहर निकल गए एक बार फिर।
One point Patna Pirates.
हालांकि व्हाइट लाइन को क्रॉस करना शायद बहुत मुश्किल ना हो, लेकिन देखिए हादी ओस्तरोक को, हादी ओस्तरोक ने काम कर दिया, लेकिन क्या rohit Baliyan की उंगलियां मिड लाइन को क्रॉस कर गई हैं?
सुपर रेड, आखिरी रेड इस मुकाबले की साबित हुई है जो rohit Baliyan ने की है। और U Mumba ने VIVO Pro Kabaddi में पटना को आठवीं मर्तबा हराया है। आखिरी रेड में मैच का नतीजा आया, ये देखिए।
हादी ओस्तरोक ने एंकल होल्ड किया, सपोर्ट के लिए पूरी टीम आई, लेकिन उन भाग्यशाली उंगलियों ने मिड लाइन को क्रॉस कर लिया और न सिर्फ मिड लाइन को क्रॉस कर लिया बल्कि अपनी जीत, अपनी टीम की जीत भी सुनिश्चित कर ली।
पटना के लिए यह टैकल करना बिल्कुल उचित था, ये रिस्क उनको लेना था, लेकिन rohit Baliyan लंबे कद के खिलाड़ी ने आखिरकार अपनी उपयोगिता दिखाई, सर्वश्रेष्ठ रेडर साबित हुए।